गुड मॉर्निंग ट्रेडर्स, तो हम लोग उठ चुके हैं और सुबह के साढ़े आठ बज चुके हैं। तो फटाफट से नहाते हैं, धोते हैं और उसके बाद फटाफट से अपने सेटअप पर चलते हैं और देखते हैं आज FinNifty की एक्सपायरी है, तो देखते हैं कि FinNifty में हमारे को किस प्रकार की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्या हम ट्रेड कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या पूरा दिन हम मार्केट में बैठ पाएंगे। लेकिन इतना ज़रूर है कि जो मर्जी कर लेंगे, हम लोग नॉलेज जरूर लेंगे। तो स्टे ट्यून गाइज और मिलते हैं डायरेक्ट नहा धो के सीधा अपने सेटअप के पास। तो ट्रेडर्स, तब तक नहाने के लिए पानी रेडी हो रहा है, तब तक हम लोग जो है अपना सेटअप ऑन कर लेते हैं। फाइनली ट्रेडर्स, तो I am ready, charger और मोबाइल लेके नीचे को सीधा सेटअप के पास। नौ बीस हो चुके हैं और कुछ भी पता नहीं है मार्केट गैप अप है या गैप डाउन है, तो मैं हमेशा लेट हो जाता हूँ। रात को मैंने vlog पिछले कल का एडिट करा, फिर उसमें मुझे बारह के बज गए, क्योंकि अभी vlog उतने खास तरीके से एडिट करना आता नहीं है। तो आज हम पेशेंस रखेंगे क्योंकि एक्सपायरी होती है, डेली एक्सपायरी है, तो पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। कुछ कुछ बातें मैं सीख पा रहा हूँ। मैं हर बार क्या गलती करता हूँ कि मैं ट्रेड तो अच्छी ले लेता हूँ लेकिन मैं होल्ड नहीं कर पाता, और जैसे होल्ड नहीं कर पाता तो उस वजह से क्या होता है कि छोटे से पाँच दस बीस पॉइंट में मैं निकल जाता हूँ डर के मारे। प्लस अगर मान लो मैं रिग्रेड हो जाता हूँ, मैं फोमो में आके मैं दोबारा से उसी स्ट्राइक प्राइस में एंट्री ले लेता हूँ, और उसके बाद जो है मुझे क्या होता है कि ये बात तो पुल बैक या कुछ ना कुछ करके मुझे लॉस हो जाता है। उस चक्कर में मैं दस बीस ट्रेड कर बैठता हूँ जिसमें मैं हज़ार दो हज़ार रुपये विद ब्रोकरेज गंवा बैठता हूँ। लेकिन अब से हम लोग vlog के साथ साथ पेशेंस रखेंगे। अगर ट्रेड की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो ठीक है, नहीं मिलती है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो फिलहाल इंडेक्स जो है वो बैंक निफ्टी थोड़ा सा गैप डाउन खुला है। जिन्होंने जो पिछले कल कैरी फॉरवर्ड किया होगा अपसाइड के लिए तो उनके स्टॉप लॉस हंट हो गए हैं। निफ्टी भी थोड़ी सी गैप डाउन खुली है, तो मुझे लगता है कि आज ये जो नीचे से पिछले कल जो बायर ने मार्केट को पुश किया था तो यहाँ तक जो है मार्केट के आने के चांस मुझे लग रहे हैं। तो फिर निफ्टी भी देख लेते हैं खोल के। तो FinNifty भी जो है गैप डाउन खुली हुई है और मुझे लग रहा है कि ये बायर्स को एंटर कराकर जो है इस वाले एरिया तक आने के इसके चांसेस मुझे लग रहे हैं। तो let's see market किस तरीके से बिहेव करता है, क्योंकि हमें जो है सुबह उठते ही मार्केट में एंट्री नहीं कर लेनी चाहिए, क्योंकि मार्केट को पहले खुलने देना चाहिए और देख लेना चाहिए कि किस तरीके से जो है मार्केट में काम हो रहा है, मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है, प्राइस एक्शन कौन सा बन रहा है। जब तक दो तीन चीज़ें हमारी मैच नहीं होती है। पिछले कल का जो ये मार्केट था, यहाँ पर ये देखो बहुत अच्छी ग्रीन कैंडल थी और इस ग्रीन कैंडल पर जैसे ही एक पुल बैक आया तो यहाँ पर जैसे ही इसका हाई ब्रेक हुआ, मैंने यहाँ पर then definite मैं यहाँ पर एंट्री लेता और मेरे से ज़्यादा बड़ा टारगेट तो नहीं, लेकिन मैं यहाँ तक इस एरिया तक जो है कैप्चर कर पाता। बट अब मैं जो ट्रेड को अगर प्रॉफिटेबल ट्रेड है तो उसको होल्ड करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा।
तो let's see market क्या करती है आवर के टाइम फ्रेम पर। और FinNifty में भी कोशिश की जा रही है और निफ्टी में रेड कलर कैंडल बन रही है, तो इन तीनों का मेल हो जाने देते हैं, उसके बाद कोई अच्छी सी ट्रेड लेंगे। तो ट्रेडर्स डेली की तरह आज जो आज का लो ब्रेक होगा उसके बाद यहाँ पर न्यू रिटेलर्स जो एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद उनका जो है स्टॉप लॉस हंट हो जाएगा। FinNifty आज का लो ब्रेक करने की कोशिश कर रही है और इसका जो प्रीमियम है वो भी अच्छा खासा स्पाइक मारने की कोशिश कर रहा है। पिछले कल की क्लोजिंग से सपोर्ट ले चुका है। अब देखते हैं कि क्या बनता है। अभी ये seventy five, seventy seven, eighty one पर चल रहा है और यहाँ पर ब्रेकआउट आ चुका है। अगर निफ्टी ने यहाँ पर सपोर्ट ले लिया तो ये बैंक निफ्टी और निफ्टी वाले जो पुट ट्रेडर हैं इनका स्टॉप लॉस हंट हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि मुझे थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए। वेट करते हैं मार्केट में, जितना पेशेंस बोलते हैं, पेशेंस is the key, क्या कहते हैं वो एक डायलॉग है, तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है। गाइज ये वाला फीचर मेरे फ़ोन में आ, मुझे समझ नहीं आ रहा है, लेकिन मैं देखो कितना अच्छा दिख रहा हूँ यहाँ पर और मार्केट भी दिखाई दे रही है। थोड़ा सा इसको ऐसे किया जाए तो यहाँ पर देख सकते हो आपकी मार्केट भी यहाँ पर दिखाई दे रही है और प्रीमियम भी दिख रहे हैं, प्लस मैं भी दिख रहा हूँ। ये ड्यूल कैमरे वाला ऑप्शन मैंने आज ही देखा है फ़ोन में। वन आवर के टाइम फ्रेम पर एक ट्रेंड लाइन नीचे से आ रही है, आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक अच्छी सी ट्रेंड लाइन इस तरीके से आ रही है। यहाँ पर I think support बन सकता है। तीनों के तीनों इंडेक्स में जो है यहाँ पर ट्रेंड लाइन आ रही है। ट्रेडर्स जैसा कहा था वैसा ही हो रहा है मार्केट में। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा होगा, लेकिन आज की डेट में मैंने जिस तरीके से मार्केट को ऑब्जर्व किया है तो आप देख सकते हो कि ऐसा ही होता है। यहाँ पर आज का लो ब्रेक किया और यहाँ पर काफ़ी सारे रिटेलर्स ने एंटर किया होगा और उनके स्टॉप लॉस हंट करने के लिए ग्रीन कैंडल बनने के लिए रेडी हो चुकी है। तो और प्रीमियम में दिखाऊँ मैं आपको, देखो प्रीमियम में भी डाउन साइड जितनी भी एंट्री थी ये डाउन बिल्कुल हो आ चुका है। तो वही बात हो गई, उसने सपोर्ट निफ्टी ने यहाँ पर ले लिया और यहाँ पर FinNifty और बैंक निफ्टी में काफ़ी रिटेलर को बिठा कर उनका स्टॉप लॉस जो है पेल दिया गया है। और रेंज बाउंड मार्केट ना हो जाए, यहाँ पर रेंज बाउंड होगी तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। ये देखो कितनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है। तो यहाँ पर भी एक सी कॉल साइड का ट्रेड बन सकता है और टारगेट हमारा आज का जो हाई है वहाँ तक का भी हो सकता है। और बैंक निफ्टी में भी अच्छा खासा सी ई का ट्रेड बन सकता है। निफ्टी का स्ट्राइक प्राइस में काफ़ी मोमेंट आया और ये देखो निफ्टी ने कितनी बड़ी ग्रीन कैंडल बना दी। आज का हाई मैंने कहा था ना कि एक सी ई का ट्रेड बन सकता है, तो निफ्टी में आज जो है बहुत ही अच्छा ट्रेड बना। ये देखो एक सौ बीस से ऑलमोस्ट एक सौ पैंतालीस के आसपास चले गई है, यानी कि बीस पॉइंट इजीली निफ्टी दे चुकी है। और यानी कि स्टॉप लॉस तो इस तरीके से हंट हुए होंगे कि जैसे जली पर मान लो कहीं लगी है और वहां पर नमक छिड़ छिड़क दिया होगा। उफ, इतने बुरे तरीके से स्टॉप लॉस हंट होते हैं मार्केट में। काफ़ी अच्छा जो है हमें मूव दे के गया है, लेकिन ये वाले मूव कैप्चर करना नए ट्रेडर की बस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी ऑब्जर्व करना है तो हमारे बस की बात है ही है। तो देखते हैं क्या बनता है। या तो फिर यहाँ से ऊपर मार्केट जाए तो हमें एक, एक ट्रेड देखने को मिलेगा, या तो फिर आज इसका लो ब्रेक हो जाए तो फिर ये डाउन साइड का लिए भी ब्रेक हो जाएगा। तो ये दो <clears throat> मेरे हिसाब से ये दो रेंज फिर निफ्टी में होनी चाहिए, और निफ्टी में भी इस रेंज के ऊपर ही सी ई का ट्रेड बन सकता है। और बैंक निफ्टी में भी कल का क्लोजिंग प्राइस है, अगर इसको ब्रेक करते हैं एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ तो यहाँ पर ट्रेड बन सकता है। टेक अ ब्रेक फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना किस किस ने यहाँ पर पुट में एंट्री की थी और उसके बाद यहाँ पर उनका स्टॉप लॉस गया है। मैं समझ सकता हूँ दर्द, क्योंकि मेरे साथ भी काफ़ी बार, बहुत बार ऐसा हो चुका है। I am a not a profitable trader, I am a loss maker trader, but मैं लॉस मेकर ट्रेडर से शिफ्ट होना चाहता हूँ प्रॉफिटेबल ट्रेडर में, तो मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा। डेली इंट्राडे में ट्रेड नहीं मिलती है और ना ही डेली इंट्राडे में ट्रेड करनी चाहिए, लेकिन हाँ डेली मार्केट को वॉच जरूर करना चाहिए। अब सी ई में बिठाकर इनको भी यहाँ पर पेलने के चक्कर में आ चुके हैं। पेला पाली बहुत हो रही है इस टाइम मार्केट में। ट्रेडर वही है जो लॉस करने के बाद सीखे, समझे, अपने आप को कंट्रोल करे, पेशेंस रखे, then दोबारा मार्केट में एंटर करे और एक अच्छा सा प्रॉफिट, डिसेंट सा प्रॉफिट लेके मार्केट से निकले। रिग्रेट नहीं करना चाहिए मार्केट में कभी भी कि मेरे को लॉस हो गया मैं अब कवर करूंगा। मार्केट से लड़ाई करोगे तो मार्केट ऐसा पटकेगी कि ज़िंदगी भर याद रखेगी। काफ़ी लोग हैं जो लाख लाख रुपए का एक एक ट्रेड में लॉस करते हैं, तो कृपा करके ऐसा मत किए किया कीजिए। तो ट्रेडर्स, मौसम देखो कितना भयंकर, धुंध ही धुंध हो चुकी है। वो आप नीचे देख रहे हो सतलुज नदी है वो, और काफ़ी मतलब धुंध छाई गई है। देखो ऊपर मौसम बहुत ही ब्यूटीफुल हुआ हुआ है। तो ऐसे मौसम में अगर हम लोग नींबू की टी, लेमन टी बनाएंगे तो कितना मज़ा आएगा। अभी मार्केट में भी कुछ खास नहीं है। ये हमारा गांव है, वो टमाटर लगे हुए हैं, टमाटर, मिर्ची भी लगी हुई है गाइस। जैसा कहा था वैसा ही हुआ। मैं ऊपर लेमन टी बनाने आया हूँ, तो यहाँ पर ऊपर अप साइड में सी ई वालों को बिठाकर उनका भी स्टॉप लॉस हंट कर दिया। अभी इसने अपना आज का लो फिर से ब्रेक किया है, तो ये भी कैंडल में मुझे पोटेंशियल नहीं दिखाई दे रहा है। ये भी एक स्टॉप लॉस हंटिंग गेम हो सकता है।
तो ट्रेडर्स, FinNifty में वैसे अच्छा मूव तो आया है डाउन साइड के लिए और प्रीमियम भी बहुत ही अच्छे इंक्रीज हुए हैं। अस्सी के आसपास ये ट्रेड कर रहा था और एक सौ पच्चीस का इसने लगाया है हाई। और अभी फ़िलहाल इसमें पोटेंशियल ये है कि अगर इसने आज का ये वाला एरिया रेजिस्टेंस ब्रेक किया तो ऊपर एक गैप है, तो ये दो ढाई सौ रुपये तक भी जा सकता है। तो वो डिपेंड करता है स्पॉट पे कि स्पॉट का चार्ट क्या बोल रहा है। तो अगर हम इसको बड़े टाइम फ्रेम पर देखें तो इसका जो चांसेस है वो मुझे यहाँ तक आने के लग रहे हैं कि यहाँ तक ये आ सकता है। स्टॉप लॉस हंट की बात की जाए तो यहाँ से अगर हम फिब रिट्रेस लगाते हैं तो ज़ीरो पॉइंट फाइव और सिक्स के लेवल को इसने ब्रेक कर दिया है। FinNifty का ये बहुत ही अच्छा मूव था और इसमें जो है पुट साइड में काफ़ी अच्छे प्रीमियम भी इंक्रीज़ हुए हैं। मन में डर है वो भी ख़त्म नहीं हुआ है क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा लॉस कर दिया है। तो मैं फ़िलहाल मार्केट को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, यानी कि पेपर trading कर रहा हूँ। तो पेपर trading के हिसाब से मेरा जो टारगेट था वो डन हो चुका है। मार्केट को देखते देखते प्राइस एक्शन की बुक्स को भी पढ़ेंगे, तो देखते हैं अगर प्राइस एक्शन की बुक में कोई एक अच्छा सा टॉपिक मिलता है मुझे तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ।
जो व्यक्ति को हमेशा याद रखना चाहिए कि वह कि आपका नुकसान जितना बड़ा होगा, भविष्य में उसकी भरपाई उतनी ही कठिन होगी। ये प्लस रिस्क मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है।
चार्ट में क्या होता है कि जो दिखाया जाता है अक्सर वो होता नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ से एक ग्रीन कैंडल बन गई अब मार्केट ऊपर जाएगी, तो ये हमारी और आप लोगों की सबसे बड़ी गलती है। मैक्सिमम ट्रेडर्स जो नए ट्रेडर उन्होंने वो देखते हैं कि काफ़ी नीचे मार्केट गिर चुकी है, अब कितनी नीचे गिरेगी, अब यहाँ पर मैं सी ई बाय कर लेता हूँ और मुझे अच्छा खासा टारगेट मिल जाएगा। तो वो यहाँ पर अच्छी खासी क्वांटिटी ऐड कर देते हैं और वहीं से ही उनको जो है स्टॉप लॉस उनका हिट हो जाता है और उसके बाद वो रिग्रेट करते हैं, फोमो में आ जाते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी है जो बारीकियों से सीखनी पड़ती है, क्योंकि stockmarket में अगर फ्री की एजुकेशन लेनी हो तो वो बहुत ही कठिन होती है, यानी कि बहुत ही डिफ़िकल्ट हमें फेस करना पड़ता है। तो जितना हो सके टाइम हमें मार्केट को देना चाहिए, सीखने को देना चाहिए। भले ही दो साल मुझे हो चुके हैं, भले ही एक साल और लग जाए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब जब मैं फुल ट्रेडर बन जाऊंगा तो पिछले दो तीन साल का लॉस मेरे हिसाब से दो तीन महीने में मैं कवर कर लूँगा। और आप लोग भी अगर ऐसा करते हो तो आप लोग भी एक अच्छे ट्रेडर बन सकते हो। और अब देखते हैं हम लोग अच्छे ट्रेडर कब बन पाते हैं। इतना तो मैं सीख चुका हूँ कि इंट्राडे trading जो है डेली नहीं कर सकते हम लोग, क्योंकि रोज़ करने की चीज़ नहीं है ये। ये कभी दूसरे तीसरे दिन इसमें मूव आता है। अगर हफ्ते में दो के दिन, मेरे आइडिया में दो दिन ऐसे होते हैं जिनमें जो हमें अच्छी ट्रेड मिलती है और उन्हीं दो दिनों का हमें वेट करना चाहिए और उन दो दिनों में हम लोग पूरे हफ्ते का प्रॉफिट निकाल सकते हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि हम लोगों को खाज लगी होती है, हमारी लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं खुजली।
खुजली लगी होती है कि ट्रेड लेनी है, मार्केट खुली बस फटाफट क्या करूं, लाल कैंडल बनी तो पुट ले लिया, हरी कैंडल बनी तो कॉल ले ली। ऐसा नहीं करना चाहिए, लालच नहीं करना है, ग्रीड बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। तो अभी देखते हैं क्या बनता है, stay tune. Price is choppy, her cheese choppy, लेकिन जो नेक्स्ट मोमेंट हमें देखने को मिलेगा वो मिलेगा एक दो बजे के बाद। तो देखते हैं क्या बनता है। लास्ट में मोमेंट तो अच्छा दे दिया इसने, निफ्टी में अच्छा मोमेंट आया, FinNifty में भी Hiro Ziro अच्छा हुआ है, प्रीमियम भी अच्छे खासे जो है इंक्रीज हुए हैं। और प्रीमियम की बात की जाए अगर तो FinNifty के प्राइस आप देख सकते हो कि बीस रुपये का ये ट्रेड था, बीस रुपये से ये एक सौ सत्तर के आसपास का जो है हाई लगा के आया है। <clears throat> इसमें बहुत ही अच्छा Hiro Ziro हुआ है। जो है हमारा ये वाला टारगेट इसने अचीव किया FinNifty ने, प्लस निफ्टी ने भी ये वाला अच्छा खासा टारगेट अचीव किया और बैंक निफ्टी ने भी। तो FinNifty में, निफ्टी में और बैंक निफ्टी में तीनों जगह हमें जो है बहुत ही अच्छा मूवमेंट देखने को मिला है। दो बज के पच्चीस मिनट हो गए। रिग्रेट ट्रेडर, अब वही वाली बात है कि कुछ ऐसे ट्रेडर जो लॉस कर चुके होंगे या कुछ बीच में घुसे नहीं होंगे या घुसे होंगे तो जल्दबाजी में उन्होंने पेशेंस के साथ ट्रेड को होल्ड नहीं किया होगा, वो लोग यहाँ पर एंट्री करेंगे और उसके बाद मार्केट जो है अब यहाँ पे फिर से साइडवेज हो जाएगी, क्योंकि इतना सा मूवमेंट एक दिन में स्टॉक इंडियन stockmarket में इतना ही मूवमेंट आता है जो कि आ चुका है। तो आज का दिन यहीं पर ही एंड करते हैं और यहाँ पर जो है अब फ़िलहाल हो चुका है जो होना था। और बारह बज के तीस मिनट की कैंडल ये जो आपको ये दिख रही है ये वाली कैंडल थी और यहाँ पर जो हमारी एंट्री थी थर्टी नाइन रुपीज़ पे और स्टॉप लॉस था हमारा थर्टी टू, जो कि हिट नहीं हुआ। उसके बाद बैक टू बैक ये जाता रहा। उसके बाद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हमारा सिक्सटी के आसपास होता तो भी ये हिट नहीं होना था और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के हिसाब से हम लोगों ने बहुत ही अच्छा मूवमेंट जो इसको कैप्चर कर लेना था। हमें अच्छी ट्रेड मिलती रहे तो हम लोग मंथ के एंड में एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनकर निकल सकते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमें सिर्फ ऐसी ऐसी ट्रेड की अपॉर्चुनिटी को फाइंड करना है। मैक्सिमम टाइम जो मार्केट साइडवेज रहती है तो उस साइडवेज टाइम मार्केट में हमें जो है लर्निंग पर ध्यान देना चाहिए और जब ये ट्रेंडी होती है तो भी ये संकेत देती है। तो फिलहाल कल जितने भी बायर थे मार्केट में वो सारे के सारे बायर निकल चुके हैं। अब कल जो मेरे हिसाब से यहाँ पर सपोर्ट या इससे नीचे एक सपोर्ट है, वहाँ पर सपोर्ट लेके अपसाइड की प्लानिंग जो हो सकती है। तो मेरे आइडिया में कल हम लोग अगर प्लानिंग करेंगे तो बैंक निफ्टी के एक्सपायरी में अपसाइड के लिए प्लानिंग करेंगे। तो होप सो कि कल क्या होता है। तो अब जो है एक मेरे पास स्पीकर आया है, इसकी जो है पिन टूट चुकी है। इसकी चार्जिंग की पिन अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये चार्जिंग की पिन है जो कि यहाँ से छूट चुकी है। तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि अपने साउंड बॉक्स में थोड़ा ज़्यादा ज़ोर से चार्जर लगा देते हैं, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए, जिसके कारण ये टूट गई। तो ये देख सकते हैं आप इसके जो प्रिंट है। अब मुझे ये
पिन को इस प्रिंट में जोड़ना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से ये पिन जो है यहाँ पर लगेगी।
और मैंने लगा दिया है शोल्डरिंग आयरन गर्म होने के लिए।
यहीं पर ही अब हम इसको जोड़ देंगे। और ये गर्म हो चुका है कि नहीं, तो इससे धुआं निकलना शुरू हो गया है।
तो ये गर्म हो चुका है। तो अब मैं कर लेता हूँ शॉप में कुछ काम, और मार्केट ने जो देना था वो दे लिया है।
तो traders पिन जो है बिल्कुल हमने अच्छे तरीके से इसको जोड़ दिया है और इसमें बढ़िया तरीके से इसमें हमने टांके भी लगा दिए। अब देखते हैं चलता है या या नहीं। अब इसको चल तो रहा है, I think इसमें चार्जिंग पहले से है। अब देखते हैं इसमें चार्जिंग भी हो पाती है कि नहीं।
तो देख सकते हो फ्रेंड, ये देखो मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ, स्विच ऑन करेंगे और चार्जिंग लग जाएगा।
Stranger in the hall, frozen by the scene.
ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत ही प्यारा सा साउंड सिस्टम है ये, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी। तो इसको हमने बिल्कुल ओके कर दिया। अब इसके नेट नोट लगा के इसको कस्टमर को डिलीवर करते हैं। बाकी मैं धीरे धीरे अपनी वीडियोस को इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करूंगा। हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट मिलेगी। तो इसी के साथ शुभ रात्रि भी, इसी के साथ बाय बाय।